Hello dear students, this is our EVS subject, lesson number 4, the season. We have read this page. हम इस पेज को पढ़ चुके हैं बच्चों इससे पहले के वीडियो में। So let's move to other page. हम दूसरे पेज पर चलते हैं बच्चों। ये पेज नंबर 19 है। आप अपनी बुक EVS की खोलेंगे, पेज नंबर 19 आप ओपन करेंगे और जो भी आपको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा वो आप अपनी बुक से देख करके पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, समझा चुकी हूँ, एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सो, अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे seasons ऑफ द ईयर से। Seasons of the year means जो साल के जो हमारे मौसम होते हैं, अब हम उनके बारे में पढ़ेंगे। When the weather remains almost the same for a few months, we call it a season. बच्चों, जब मौसम कुछ समय तक के लिए, कुछ महीनों तक के लिए एक जैसा रहता है, सेम रहता है, तब हम उसे क्या कहते हैं? सीज़न कहते हैं। In the months of April, May and June the weather is very hot. April, May और जो जून का महीना होता है उसमें क्या होता है, मौसम जो होता है बहुत ही गर्म होता है। Days are sunny and hot winds blow. जो दिन होते हैं वो कैसे होते हैं, बहुत ही धूप होता है दिन में और गर्म हवाएं बहती हैं। This is called the summer season. तो इसे हम क्या कहते हैं, समर सीजन कहते हैं। गर्मी का मौसम ये होता है हमारा। It rains quite often during July and August. जुलाई और अगस्त के महीने में बच्चों काफ़ी हद तक जो है अक्सर जो है बारिश होती है। We call this period rainy season. हम इस अवधि को, इस पीरियड को क्या कहते हैं, बरसाती मौसम कहते हैं, बरसात का मौसम कहते हैं। The months of November, December, January and February are very cold. नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी जो महीने होते हैं बच्चों वो बहुत ही ठंडी वाले होते हैं, कोल्ड होते हैं, ठंडे होते हैं। We called it the winter season. So हम इसे क्या कहते हैं, विंटर सीजन कहते हैं, सर्दी का मौसम कहते हैं। Seasons affect our life. जो सीजन्स होते हैं, जो मौसम होते हैं, वो हमारी जो लाइफ होती है, जो ज़िंदगी होती है, इसे प्रभावित करते हैं। The clothes we wear, the food we eat and other activities depend a lot on the seasons. जो भी कपड़े हम पहनते हैं, जो भी हम भोजन खाते हैं और बाकी जो कार्य हम करते हैं वो हमारा जो होता है काफ़ी हद तक सीजन्स पर निर्भर करता है।
In the summer season it is very hot. गर्मी के मौसम में क्या होता है बच्चों? बहुत ही गर्मी होती है, बहुत ही गर्म होता है। Hot winds blow called loo blow. Hot winds called loo blow. गर्म हवाएँ जो है चलती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं? लू कहते हैं। हवाओं का झोंका चलता है गर्म, उसे हम लू कहते हैं। We prefer to stay indoor with our fans, coolers and air conditioners, ACs on. So उस टाइम पे हम क्या करते हैं बच्चों, हमें क्या चीज़ अच्छा लगता है? घर में रहना, घर के अंदर रहना और पंखों के साथ, कूलर के साथ या एसी के साथ रहना। We drink a lot of cold water and other cold drinks. तो हम बहुत सारा ठंडा पानी पीते हैं गर्मी में और कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं। Children enjoy heavy ice cream. बच्चों को क्या पसंद है? आइसक्रीम एंजॉय करते हैं वो। We wear light coloured cloth, cotton clothes in summer. हम जो है समर में कैसे कपड़े पहनते हैं? लाइट कलर के, हल्के रंग के कॉटन के क्लोथ, सूती जो कपड़े होते हैं वो हम समर में पहनते हैं। These clothes keep us cool and fresh. ये जो कपड़े होते हैं, जो सूती कपड़े होते हैं, वो हमें कूल यानी कि ठंडा और ताज़ा एकदम फ्रेश रखते हैं। अब हम स्टूडेंट्स यहाँ पर इस पैराग्राफ पर रीड करेंगे। In the winter season it is cold outside. Winter season में, सर्दी के मौसम में क्या होता है? बाहर बहुत ठंडा होता है। We use heaters to warm up our rooms. हम हीटर का यूज़ करते हैं अपने कमरों को गर्म करने के लिए। We use blankets and quilts to keep our self warm during nights. हम जो है कंबल और रजाई का भी यूज़ करते हैं अपने आप को रात में गर्म रखने के लिए। चलिए स्टूडेंट्स, अब हम अपने नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, पेज नंबर ट्वेंटी। सबसे पहले हमें ये वाला पैराग्राफ पढ़ना है। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे वी से। We take bath with hot water and wear woollen clothes to keep ourselves warm. हम क्या करते हैं बच्चों? गर्म पानी से नहाते हैं और वुलन क्लोथ यानी कि ऊनी कपड़े पहनते हैं अपने आप को गर्म रखने के लिए। We like to eat hot food and drink hot tea, coffee और मिल्क। और हम पसंद करते हैं गर्म भोजन का खाना, गर्म चाय पीना और कॉफ़ी या दूध जो है हम गरम गरम ही ठंडी में पसंद करते हैं। स्टूडेंट्स, अब हमें ये वाला पैराग्राफ यहाँ पर इस पैराग्राफ को पढ़ना है। In the rainy season it rains quite often. बारिश के मौसम में क्या होता है? काफ़ी हद तक जो है अक्सर देखो बारिश होती रहती है। We use raincoats and umbrellas to avoid getting wet in the rain. So हम उस टाइम पर किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं? छाता का, छतरी जिसे आप कहते हैं, या फिर हम रेनकोट का भी यूज़ करते हैं अपने आप को बारिश में भीगने से बचाने के लिए। We like to eat fried food like pakoras. Yes, हमें जो है तली हुई चीज़ें, बारिश में तली हुई चीज़ें खाना पसंद करते हैं हम, जैसे कि पकौड़ा होता है। आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। Thank you.